स्वागत है आपका कुक विद मंजुला में और आज मैं अपने किचन का टूर कराऊंगी आपको। बहुत ही छोटा सा है मेरा किचन और हम रेंट के घर पे रहते हैं तो ज़्यादा कुछ सामान भी नहीं है और बस छोटा सा है, उसको मैंने कैसे अरेंज करके रखा है मैं आपको बताऊंगी। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें और शेयर भी करें। ये देखिए इस तरह से दिखता है हमारा किचन और और ये यहाँ पे मैंने बर्तन जाली लगा कर रखी है। सामने आपको जितने भी कंटेनर दिख रहे हैं सब जिसमें खाने पीने की चीज़ें रखी हैं। और सबसे पहले आप ये देख रहे हैं जो ग्रीन डलिया, इस पे मैंने छोटे छोटे सारे मसालों के डिब्बे रखे हैं, जैसे अजवाइन और काले मिर्च, कुछ भी जो भी चीज़ें ऐसी होती हैं ऐसी चीज़ों के डिब्बे रखे हैं। और ये सामने कॉफ़ी, चाय पत्ती, शक्कर, घी, जो अभी डेली यूज़ की चीज़ों के सामान है वो मैंने बिल्कुल सामने रखे हैं। और ये सामने एकदम सामने जो येलो कलर के जार दिख रहे हैं इसमें सारे सीड्स और ड्राई फ्रूट्स रखे हुए हैं। और साइड में मैंने रखे हैं तेल के डिब्बे, ताकि तेल क्योंकि कभी-कभी गिरता है तो ख़राब हो जाता है उस जगह पे। और जो भी बड़े डिब्बे रहते हैं जैसे दाल और दालें कई तरह की और ये चीज़ें, तो मैंने ये जो छोटे जार हैं इनके पीछे ही रखे हुए हैं जो सारे डिब्बे, उसमें ऐसी चीज़ें हैं जैसे छोले, राजमा, दालें, चावल, ऐसी चीज़ें रखी हुई हैं। और ऊपर जो एक्स्ट्रा चीज़ें होती हैं जैसे धनिया, लाल मिर्च, हल्दी और चीनी, ये सब चीज़ें मैंने ऊपर कंटेनर में रखी हैं कि जब यूज़ के लिए जब ख़त्म हो जाए छोटे डिब्बों से तो उसमें रखें। यहाँ पे जो स्टील के डिब्बे दिख रहे हैं इसमें मेरी खाने पीने की चीज़ें रखी हैं और इसमें बेसन रखा हुआ है। और ये जो प्लास्टिक के कंटेनर है इसमें मैंने बिस्किट और ये जो मठरी और जो भी बच्चे के खाने के लिए चीज़ें बनाती हूँ वो सब इसमें भर कर रख देती हूँ सामने ही। और ये जो ग्रीन डलिया दिख रही है इसमें मैंने मिक्सर जार रखे हुए हैं और उसके बगल वाली डलिया में सारे छोटे मोटे कटोरी, कप ये सब रखे हुए हैं जो मुझे वीडियो बनाने के लिए ज़रूरत होती है वो सारी चीज़ें मैंने अलग रखी हुई हैं, वो मैं मिक्स नहीं करती हूँ सारे बर्तनों में। और ऊपर ये देखिए ये सारे कंटेनर एक्स्ट्रा चीज़ों से रखे हुए हैं और ये सिंक है और मैं यहीं पे अपना पानी का घड़ा रखती हूँ और जो एक्स्ट्रा पानी रहता है वो नीचे रखती हूँ। ये डलिया में एक्स्ट्रा बर्तन रखे रहते हैं। और ये दूध रखा है इसमें, मैं दूध कभी फ्रिज में नहीं रखती हूँ। और नीचे ये जो आपको बड़ी डलिया दिख रही है इसमें मैंने रखे हैं सारे अपने एक्स्ट्रा बर्तन जो कभी-कभी यूज़ होते हैं। और ये जो छोटी डलिया दिख रही हैं इसमें रखती हूँ मैं आलू, प्याज, लहसुन, ये सब चीज़ें। और जो एक्स्ट्रा सामान रहता है वो नीचे रखती हूँ डिब्बों में। और स्टील के डिब्बे जो ये दिख रहे हैं इनमें आटा और चावल, दालें ये सभी रखा हुआ है। और जो एक सबसे बड़ा स्टील का डिब्बा दिख रहा है उसमें मैं रखती हूँ अपने एक्स्ट्रा जो किराने का सामान आता है तो जो बच जाते हैं पैकेट्स उनको मैं वहाँ पे रखती हूँ। और यहीं नीचे मैंने डस्टबिन रखी है, वहाँ सिलेंडर रखा है और ये यहाँ मेरा फ्रिज रखा हुआ है। और बस ऐसा ही है हमारा किचन छोटा सा। और ये देखिए, ये जो दिख रही है ये आर्ट एंड क्राफ्ट, ये सब मैंने खुद से ही किया हुआ है। और ये कुछ मोटिवेशन के लिए लगा रखा है और इसको मैं आपको लास्ट में अच्छे से दिखाऊंगी कि इसमें क्या लिखा हुआ है। और बस यही था हमारा kitchen tour. और कैसा लगा आपको, आप मुझे वीडियो के लास्ट में बताएं कमेंट में। और अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर भी करें। और अगर कुछ कमी लगी हो तो आप वो भी मुझे बताएं कमेंट पे। बस यही था हमारा kitchen tour. और फिर मिलते हैं किसी अच्छी recipe के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Bye bye.